दोस्तों, बॉलीवुड में पड़ोसी देशों से भी कई कलाकारों ने अपनी किस्मत आजमाई है। कुछ को बेशुमार शोहरत मिली तो कुछ वक्त के साथ भुला दिए गए। आज के हमारे इस वीडियो में हम एक ऐसे ही कलाकार की बात करने वाले हैं। इस कलाकार ने बॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्री को लगभग नौ सालों तक डेट किया। बॉलीवुड की कई फिल्मों में सह कलाकार के रूप में काम भी किया। मॉडलिंग की दुनिया में अपनी एक पहचान बनाई, पर कोई बड़ी सफलता न मिलने के बाद उन्होंने बॉलीवुड से मुंह मोड़ लिया। दोस्तों, आज के हमारे इस एपिसोड में बात होगी अभिनेता केली दोरजी की, जिन्होंने डॉन नंबर वन जैसी तमाम फिल्मों में कभी विलन तो कभी सह कलाकार की भूमिका अदा की थी। दोस्तों, यहां हम आपको बताएंगे केली दोरजी के जीवन से जुड़े अनछुए पहलुओं के बारे में और साथ ही ये भी जानेंगे कि आजकल केली कहां है और क्या कर रहे हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिए और बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, अभिनेता केली दोरजी का पूरा नाम कालदेन सोनम दोरजी है। उन्हें उनके दोस्त और प्रशंसक केली के नाम से बुलाते हैं। उनका जन्म चार जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को भूटान में हुआ था। एक समृद्ध परिवार में पलने वाले केली का झुकाव भारतीय सिनेमा की ओर बचपन से था। अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद केली दोरजी ने फैशन वर्ल्ड में अपनी किस्मत आजमाई। नब्बे के दशक के आखिरी सालों और दो हज़ार के शुरुआत तक वो भारत के फैशन वर्ल्ड में सक्रिय रहे। उन्होंने यहाँ कई नामचीन फैशन डिजाइनर्स के साथ काम किया है, जिनमें रोहित बाल, तरुण तहिलियानी, शहाब दुराजी, अरुण खन्ना जैसी नामचीन हस्तियां शामिल हैं। दोस्तों, फैशन की दुनिया में एक नाम कमाने के बाद केली ने अपना रुख भारतीय सिनेमा जगत की ओर किया। उन्होंने अब तक कुल मिलाकर तीस फिल्मों में काम किया है। बात उनकी एक्टिंग की करें तो उन्होंने अपनी एक्टिंग की शुरुआत मणि शंकर की फिल्म टैंगो चार्ली से की थी। इस फिल्म में उन्होंने अभिनेता अजय देवगन और बॉबी देओल के साथ काम किया था। टैंगो चार्ली सन दो हज़ार पाँच में रिलीज की गई थी। कुछ हिंदी फिल्मों में काम करने के बाद केली ने अपना रुख तेलुगु सिनेमा की ओर भी किया। वहां उन्होंने सन दो हज़ार सात में आई डॉन में काम किया। इस फिल्म में उन्होंने अभिनेता नागार्जुन के साथ काम किया था। यह फिल्म उनके करियर की एक यादगार फिल्म बनकर सामने आई थी। इसके बाद उन्होंने एक का दम जैसी फिल्म भी की, जिसमें उन्होंने साउथ इंडियन सिनेमा के बड़े स्टार महेश बाबू के साथ भी काम किया है। दोस्तों, केली के बारे में हम आपको बता दें कि वो फिल्मों में अपने स्टंट्स खुद किया करते थे, लेकिन साल दो हज़ार तेरह में उनका एक जबरदस्त एक्सीडेंट हुआ, जिसके बाद उन्होंने खतरनाक स्टंट करने से थोड़ा परहेज कर लिया है। प्रतिभा के धनी केली दोरजी बड़े बड़े पेजेंट्स भी डिजाइन कर चुके हैं। उन्होंने फेमस कोरियोग्राफर लुबना एडम को असिस्ट भी किया है। केली का जीवन सिर्फ अभिनय जगत तक ही सीमित नहीं रहा। हम आपको बता दें कि केली दोरजी एक ट्रेंड पेंटर और फोटोग्राफर भी हैं। उन्होंने पेंटिंग नामचीन हस्तियों से सीखी है। इसके साथ साथ केली के पास फैशन फोटोग्राफी का तजुर्बा भी है। उन्हें अक्सर भूटान में अपनी आर्ट गैलरी की एग्जीबिशन कंडक्ट करते देखा जा सकता है।
आपको बता दें कि अपनी एक्टिंग एक्सपीरियंस के बलबूते केली ने भूटानी सिनेमा में काफी योगदान भी दिया है। भूटानी सिनेमा के लिए केली अक्सर प्रमोशन करते हैं। बात उनकी नामचीन फिल्मों की करें तो वो है Netaji Subhash Chandra Bose, the forgotten hero, Tango Charlie, Chocolate, Khamosh, Fareb, Don number one, Ek Ajnabi, King, Golimar, Badrinath, Rebel Badshah जैसी फिल्में। दोस्तों अपनी फिल्मों के अलावा केली अभिनेत्री लारा दत्ता के साथ अपने नौ साल लंबे रिलेशनशिप के लिए भी काफी चर्चित रहे थे। लारा और केली को अक्सर साथ में देखा जाता था जब लारा मिस यूनिवर्स के लिए तैयारी कर रही थी। दोनों मीडिया में एक लवी डवी कपल के तौर पर देखे जाते थे, पर अनफॉर्चुनेटली दो हज़ार सात में उन दोनों का ब्रेकअप हो गया। बात केली के पारिवारिक जीवन की करें तो इनके पिता का नाम लिनपो पेलजर डॉर्जी है। इनके पिता भूटान की नेशनल एनवायरमेंट कमीशन के परमानेंट एडवाइजर हैं। इनकी मां Louise Dorji Bhutan broadcasting service की फाउंडिंग मेंबर हैं और उन्होंने कई पुस्तकें भी लिखी हैं। इनके अलावा आपको बता दें कि केली के दादाजी भूटान के प्रधानमंत्री थे और मूलतः इनका परिवार सिक्किम की रॉयल फैमिली से ताल्लुक रखता है। बात अगर केली के मौजूदा जीवन की करें तो फिलहाल केली फिल्मों से दूर हैं। उन्होंने अपनी एक ट्रैवल कंपनी शुरू की है जिसका नाम है ट्रेटॉन ट्रैवल भूटान। इस कंपनी की देखरेख करते हुए केली अपने परिवार के साथ भूटान की राजधानी थिम्पू में रहते हैं। तो दोस्तों ये थी फिल्म डॉन नंबर वन में विलन का किरदार निभा चुके भूटानी मूल के अभिनेता kelly dorji से संबंधित जानकारियां। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।